हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप लोग इंडिया पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग की तरफ से आने वाली Postman MTS और मेल गार्ड के पदों पर बम्पर भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं तो आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वैकेंसी के बारे में इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दी जाएगी। आपके मन में जितने भी डाउट हैं इस वैकेंसी को लेकर सभी क्लियर करने वाले हैं, क्योंकि आपने काफ़ी सारे मैसेजेस किए हुए हैं व्हाट्सएप पे, यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में, और साथ ही साथ बहुत सारे लोगों ने पर्सनल ईमेल के थ्रू भी कई सारे क्वेश्चंस किए हुए हैं इस वैकेंसी को लेकर, जिनमें से सबसे पहला जो आपका सवाल है कि ये वैकेंसियां कब आएंगी, कब से आवेदन शुरू होंगे, कब आपको कंप्लीट नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। इसके अलावा और भी कई सारे सवाल होंगे आपके मन में, जैसे कि इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होने वाला है, कैसे आप लोग आवेदन करेंगे, कितनी सैलरी आपको इसमें मिलेगी, इस इस जॉब की ज्वाइनिंग कहाँ पे होती है, इसमें कितनी वैकेंसियाँ फ्रेशर कैंडिडेट के लिए रहेंगी और कितनी प्रमोशनल वालों के लिए रहेंगी, कंप्लीट जानकारी आपके साथ में शेयर करने वाले हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग इंडिया पोस्ट ऑफिस को ज्वाइन करके अपने गाँव या ज़िले के अंदर सरकारी नौकरी पाने का सपना रखते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से आखिरी तक देखें। वीडियो पसंद आती है, वीडियो में दी गई जानकारी आपको आपके थोड़ी सी भी काम की लगती है तो वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दें और आगे आने वाली इंडिया पोस्ट ऑफिस से जुड़ी पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से दो बड़ी भर्तियों के नोटिफिकेशन आपको साल 2024 के अंदर देखने को मिलेंगे। हालांकि आपको तीन भर्तियां देखने को मिलेंगी, लेकिन जो दो भर्तियां हैं वो आपकी लोकसभा इलेक्शन से पहले ही कंडक्ट कराई जानी है। लोकसभा इलेक्शन के बाद में शेड्यूल सेकंड की वैकेंसी आएंगी, वो एक अलग मैटर है, लेकिन उससे पहले आपको एक साइकिल सिक्स की और एक इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से Postman, मेल गार्ड और साथ ही साथ MTS की वैकेंसियां देखने को मिलेंगी। अभी सबसे मुद्दे की बात पे बाद में आएंगे, थोड़ी सी आपको पहले बेसिक जानकारी आपके साथ में शेयर करना चाहते हैं। देखिए, जो पहली नंबर वैकेंसी है आपकी gds यानी ग्रामीण डाक सेवक की रेगुलर वे में जो वैकेंसियां होती हैं वो चालीस हज़ार पदों पर होनी है। वो होने की जो डेट थी, पॉसिबिलिटीज़ थी, वो पंद्रह जनवरी तक की थी, लेकिन इसमें थोड़ा सा बदलाव हो चुका है। बदलाव की वजह मैंने पिछली वीडियो में शेयर की है, अगर देखा नहीं है तो यहाँ पे आपको लिंक दे दिया गया है, तो जैसे ये वीडियो खत्म होगी क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। वजह मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, एक तो अभी क्या है कि पोस्ट ऑफिस का जो है तो स्ट्राइक चल रहा है, यानी कि आपको पता होगा दिसंबर में हड़ताल चल रही थी, जिस वजह से तीस हज़ार लोगों को अपनी जॉब गंवानी पड़ी, उनको टर्मिनेशन लेटर मिल गया और अभी भी उनसे जवाब मांगा जा रहा, अभी भी उनको जॉब नहीं मिली, जिस वजह से वो एक बार फिर से हड़ताल पे उतर आए हैं। इस वजह से पोस्ट ऑफिस अभी ये काम नहीं कर पा रहा है। दूसरी एक सबसे मेन वजह है कि जो आपकी मई में स्पेशल ड्राइव के बारह हज़ार आठ सौ पदों पर भर्तियां आई हुई थी, उसकी कुछ ही दिन पहले नौवीं मेरिट लिस्ट आउट की गई है, क्योंकि इलेक्शन की वजह से कई सारे जो लोकेशंस थे उनकी मेरिट लिस्ट नहीं आ पाई थी और जो जो पोस्ट निकली हुई थी वैकेंसियाँ वो फुल फिल नहीं हो पाई थी, इसीलिए वैकेंसीज़ की डेट को बढ़ाया गया। पहले उसकी डेट दिसंबर तक थी, अभी उसको जनवरी तक कर दिया गया और नौवीं मेरिट लिस्ट आई है तो अभी उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के काम चालू हैं। जैसे उसके वेरिफिकेशन के काम बंद होते हैं, ये हड़ताल भी खत्म होती है। हड़ताल के मुद्दे ऐसे हैं कि जो आपको आगे भी काम करेंगे। अगर आप लोग इंडिया पोस्ट ऑफिस को ज्वाइन करने वाले हैं तो सभी चाहेंगे कि उनको आठ घंटे की जॉब मिले, पूर्ण रूप से सरकारी नौकरी का ओहदा मिले, साथ ही साथ आपको पेंशन स्कीम का लाभ भी मिले और गवर्नमेंट के जितने भत्ते होते हैं, रहने का, खाने का, आने का, जाने का, मेडिकल का, इंश्योरेंस का, सभी का फ़ायदा आपको मिले, उसके लिए हड़ताल की जा रही है। तो हड़ताल तो आपके फ़ायदे के लिए है, लेकिन थोड़ा सा नुकसान उन लोगों का है जो नई जॉब को ज्वाइन करने वाले हैं, क्योंकि जो नई जॉब को ज्वाइन करेंगे उनके लिए वैकेंसी आना कंपलसरी है। तो यहाँ पे बात ये आती है कि वैकेंसियाँ कब तक में आएंगी। तो दो चीज़ें, पहला तो जो नौवीं मेरिट लिस्ट आई उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन समाप्त हो जाए, वो वैकेंसी क्लोज हो जाएगी। दूसरा, हड़ताल खत्म हो जाए। तीसरा, अभी दो एक दो काम और हैं, जैसे कि राम मंदिर का उद्घाटन चल रहा है तो देश की जो पूरी की पूरी पावर है वो उसी में व्यस्त है, उसी की वजह से काम डिले है। और दूसरा चीज़ ये कि आपके छब्बीस जनवरी नज़दीक है, तो ये छब्बीस जनवरी क्रॉस हो जाए तो ये यहाँ से त्यौहार आपके एक राउंड के समाप्त हो जाएंगे नए साल के, और इसके बाद से आ, काम शुरू होगा। मेन बात यह रही कि आपकी जो है तो जो चालीस हज़ार पदों पर gds की वैकेंसी आनी है उसमें पहले ही वैकेंसी वही आएगी। Postman, मेल गार्ड और MTS की वैकेंसी जो आएगी वो चालीस हज़ार पदों के बाद ही आएगी। हम कह सकते हैं कि पंद्रह से बीस दिन या पूरे एक महीने आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो पहली जो वैकेंसी आपकी आएगी सत्ताईस से लेकर इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक में देखने को मिलेंगे। आवेदन आपके शुरू होने वाले हैं। आप लिख के रख लीजिए, सत्ताईस जनवरी से लेकर इकतीस जनवरी के बीच में आपकी पोस्ट ऑफिस साइकिल सिक्स के चालीस हज़ार के लगभग पदों पर आवेदन शुरू होंगे। जैसे ही आवेदन शुरू होते हैं, लोकसभा इलेक्शन नज़दीक है, सभी पोस्टें खाली हैं, लाख एक लाख के लगभग पोस्टें खाली हैं। टोटल लोकसभा इलेक्शन से पहले एक लाख चालीस हज़ार पद भरे जाने हैं। तो अगली भर्ती जो देखने को मिलेगी Postman, मेल गार्ड और MTS की ही देखने को मिलेगी। दो तरह से भर्तियां होंगी, पहली होंगी फ्रेशर कैंडिडेट के लिए, दूसरी होंगी जो कि ऑलरेडी जो है तो gds के पदों पर काम कर रहे हैं। gds के पदों पर काम कर रहे वाले कैंडिडेट को भी एग्जाम देना होगा और जो फ्रेशर कैंडिडेट है उनको भी एग्जाम देना होगा। फर्क बस इतना होगा, दोनों का कोटा अलग होगा। जैसे एक लाख पद हैं तो पचास हज़ार मान लीजिए प्रमोशनल पद होंगे और पचास हज़ार फ्रेशर के पद होने वाले हैं। यहाँ पर दसवीं पास वाले भी आवेदन कर पाएंगे MTS के लिए, और अगर gds के कर्मचारी हैं तो वो भी अगर दसवीं पास है तो मेल गार्ड और Postman के लिए आवेदन कर पाएंगे। और अगर आप लोग बारहवीं पास हैं और फ्रेशर हैं तब आप लोग Postman और मेल गार्ड के लिए आवेदन कर पाएंगे। इसकी सैलरी अच्छी होती है, छियासी हज़ार सौ रुपये तक की सैलरी आपको देखने को मिलेगी। अप्लाई डेट में बदलाव हो चुका है, इसके बारे में आगे बात करेंगे। नया अपडेट क्या उसके बारे में बताएंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर लें।
दोस्तों, आपको कंप्लीट जानकारी देखने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दिया गया तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। पहला काम कर लें, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लें और दूसरा व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी कनेक्टेड हो जाएं ताकि आपको इन फ्यूचर में सभी अपडेट सबसे पहले मिल सके। इंडियन पोस्टल सर्कल की तरफ से रिक्रूटमेंट रहेगी। अधिक जानकारी के लिए W W W dot Nokari Khabar dot com Google पे टाइप करेंगे, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं तो लगभग एक आंकड़ा अगर आपको देना चाहूँ, अगर आप पूछेंगे एक्सपेक्टेड, इसके बाद यहाँ पे एक्सपेक्टेड लिखा नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि ये कोई फिक्स डेट नहीं है। बाद में आप पूछेंगे कि मैंने बोला था कि इस डेट को स्टार्ट होगा तो क्यों नहीं स्टार्ट हुआ, तो पहले ही बता देता हूँ कि ये एक्सपेक्टेड है, अंदाज़ा लगाया जा रहा है इसके बारे में कि 25 फरवरी के आसपास MTS Postman और मेल गार्ड के लिए आवेदन शुरू हो सकते हैं, क्योंकि लोकसभा इलेक्शन से पहले वैकेंसियों को कंडक्ट कराया जाएगा तो उससे पहले आपकी ये वैकेंसी आ जाएंगी, फॉर्म फिलअप हो जाएंगे और जहां तक है कि इसकी मेरिट लिस्ट भी आ जाएगी और आपके एग्जाम्स भी हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप 25 से लेकर 15/3 होना चाहिए यहाँ पे, तो 15 मार्च तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे। अगर 25 फरवरी को स्टार्ट होगा, अगले 20 दिनों का समय आपको इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से मिलने वाला है। उसके बाद एप्लीकेशन फीस की बात करें, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का हंड्रेड रुपीज़ और बाकी जो कैटेगरी है वो बिल्कुल फ्री में आवेदन करेंगे। पहले के जैसे 18 से लेकर 40 साल का कैंडिडेट अलग अलग पोस्ट वाइज और साथ ही साथ कैटेगरी वाइज आवेदन करेगा, क्योंकि एससी एसटी के लिए यहाँ पे 5 साल, ओबीसी के लिए 3 और पीएच कैंडिडेट के लिए 10 सालों की उम्र में छूट भी रखी जाती है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो जो दो साल पहले डाटा निकल के आया था 2021 के आखिरी में और 2022 के अंदर, सॉरी 2022 में जो डाटा निकल के आया था उसमें अंठानवे हज़ार तिरासी पद खाली थे, लेकिन अभी दो साल बीत गए हैं। ड्राफ्ट नोटिफिकेशन को आप मान के चलिए कि एक लाख से भी ज़्यादा पदों पर भर्तियां आनी है। एक आंकड़ा लेकर चलेंगे कम से कम Postman के लिए, मेल गार्ड के लिए, MTS के लिए तो वैकेंसियां ऐसी रहेंगी। Postman के लिए साठ हज़ार, मेल गार्ड के लिए पंद्रह सौ और MTS के लिए अड़तीस हज़ार के आसपास यहाँ पे भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। टेन ट्वेल्थ पास आवेदन करेंगे, रूल में बदलाव रहेगा। जो gds के पदों पर काम कर रहे हैं उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग और जो फ्रेशर कैंडिडेट है उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग रहने वाला है। ऑल इंडिया लेवल की जॉब रहेगी, मेल फीमेल दोनों आवेदन करेंगे। जब तक ये वैकेंसियां लाइव नहीं होती तब तक 100 से भी ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब है 2024 के लिए, उनके लिए आवेदन करें और तब तक के लिए तैयारी करते रहें। यहाँ पे देखें दसवीं पास, बारहवीं पास, आईटीआई, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन सभी की जॉब्स को ऐड किया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अंदर जो सैलरी मिलती है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये की, काफ़ी बेहतरीन सैलरी है। उसके बाद यहाँ पे आपका एग्जाम, मेरिट लिस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। देखिए मैंने दो नोटिफिकेशन को यहाँ पे ऐड किया है, एक तो MTS का जो नोटिफिकेशन है उसको और एक Postman और मेल गार्ड का नोटिफिकेशन। दोनों नोटिफिकेशन को एक बार जरूर डाउनलोड करके चेकआउट करें ताकि आपके मन में जो भी डाउट्स हो वो क्लियर हो जाए। यहाँ पे आपको सैलरी के बारे में, नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में, इन भर्तियों के बारे में, एज के बारे में, अप्लाई की डेट के बारे में सभी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।